में मीडिया से बातचीत के दौरान प्रदेश कांग्रेस मुख्य प्रवक्ता प्रेम कौशल ने बागी विधायकों पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रदेश में बीते दिनों जो कुछ भी हुआ वो दुर्भाग्यपूर्ण है, ये एक राजनीतिक षड्यंत्र रचा गया है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार को गिराने का भाजपाई षड्यंत्र पूरी तरह फेल रहा। राजनीति में इस तरह की घटना से प्रदेश के लोग शर्मसार हुए हैं।
कि यहाँ कांग्रेस की सरकार आई थी विपरीत परिस्थितियों में, उसी तरीके से ये जो सरकार टॉपल करने की कोशिश हुई है उसमें भी Himachal Pradesh एक उदाहरण बना है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के तमाम हथकंडे, धन, बल, सत्ता, षड्यंत्र, कूटनीति, सब कुछ भारतीय जनता पार्टी का जो है सरकार को टॉपल करने के नज़रिए से जो है वो असफल हुआ है। और आज भी हमारी सरकार बहुमत में है और पूरी मजबूती के साथ प्रदेश की जनता की सेवा कर रही है। ये इनको नई पारी मुबारक हो, लेकिन अब हमारे लिए वो भाजपा ही हैं। अब हम भारतीय जनता पार्टी के साथ भी लड़ेंगे, इनके साथ भी लड़ेंगे और हमारी कमिटमेंट प्रदेश के लोगों के प्रति है। पाँच वर्ष के लिए कांग्रेस पार्टी को प्रदेश के लोगों ने जनादेश दिया है, पाँच साल लोगों की सेवा करेंगे और जिन लोगों ने पाँच वर्ष से पहले ये राजनीति करके जनादेश का अपमान किया है उनको इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा।